जय श्री महाकाल। अवंतिकायां विहितावतारं मुक्ति प्रदानाय च सज्जनानाम अकाल मृत्यु परिरक्षणार्थम वंदे महाकाल महम सुरेशम। सभी मित्रों को, बंधुओं को जय श्री महाकाल। मैं रोहित तिवारी आज आपके साथ उपस्थित हूँ एक बहुत अच्छे विषय को लेकर, और जिसका नाम है भगवान शिव का पूजन और ऋण निवारण, कर्ज निवारण। आप सभी जानते हैं कि श्रावण का पुण्य पवित्र महीना चल रहा है और इस महीने में शिव की उपासना का कितना फल मिलता है और कितना महत्व है। तो इसी चर्चा के विषय में आज मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार आप भगवान शिव का पूजन करके ऋण से, कर्ज से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। धन का ऋण तो होता ही है और वह ऋण अच्छा भी नहीं होता है, उसको चुकाने में बहुत परिश्रम, बहुत मेहनत करना करनी पड़ती है, परंतु उसके साथ साथ हम और भी ऋण से ग्रसित रहते हैं। मातृ ऋण है, पितृ ऋण है, देव ऋण है, या ये हमारा कोई मित्र है जो हमारा सहयोग करता है तो उसका भी हमारे ऊपर ऋण होता है, या प्रकृति का हमारे ऊपर ऋण है, सूर्य का ऋण है। तो कई प्रकार के ऋण से हम ग्रसित रहते हैं या कई प्रकार के ऋण हमारे ऊपर रहते हैं। तो हम किस प्रकार से श्रावण के पुण्य पवित्र महीने में उन ऋण से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं, उसके संबंध में मैं आज आपसे चर्चा करूंगा। तो भगवान शिव का आप पूजन करिए, पार्थिव शिवलिंग का निर्माण कीजिए और विधिवत उनका पूजन कीजिए। और प्रतिष्ठा के समय में भगवान का सोलह संस्कार होते हैं, परंतु शुभ कर्म में हमें गर्भाधानात् विवाह संस्कार पर्यंतम पंद्रह संस्कार संपन्न करने चाहिए। मतलब यदि हम शुभ कर्म कर रहे हैं तो हमें भगवान के गर्भाधान से विवाह तक पंद्रह संस्कार संपन्न करने चाहिए। सोलहवां संस्कार व्यभिचार आदि कर्म में संपन्न होता है। तो पंद्रह संस्कार के अंतर्गत एक नामकरण संस्कार भी आता है। उसी संस्कार में हमें भगवान का नामकरण करना है ऋण मुक्तेश्वर के नाम से। पार्थिव शिवलिंग का आप पूजन कराइए, करिए, या योग्य ब्राह्मण को बुलाकर आप घर पर पूजन करवाइए पार्थिव शिवलिंग का, और उसमें ऋण मुक्तेश्वर नाम से भगवान का नामकरण संस्कार कीजिए और भगवान ऋण मुक्तेश्वर का आवाहन कीजिए और उनका विधिवत पूजन कीजिए। मैं पूजन की विधि पिछले वीडियो में बता चुका हूं, आप उनको देख लीजिए। और उसके साथ साथ भगवान का पूजन कीजिए और ऋण मोचन मंगल यंत्र पर भगवान को विराजमान कीजिए। उसके साथ भगवान का विधिवत पूजन करें और चने की दाल को भगवान को अर्पण करना चाहिए।
जो शिवलिंग आप निर्माण कराएं, जहाँ तक संभव हो अपनी कुंडली में निर्णय कर लें, कुंडली का परीक्षण करवा कर कि किस ग्रह के कारण आपको ऋण हो रहा है या किस ग्रह के कारण आपको ऋण है या किस ग्रह से संबंधित कौन सा आपको ऋण है, देव ऋण है, पितृ ऋण है, मातृ ऋण है, या जो भी आपको ऋण हो उस ग्रह से संबंधित और मिट्टी ला करके आपको जो है पार्थिव शिवलिंग का निर्माण कराना चाहिए। और ऐसा निर्णय ना होने पर लाल मिट्टी या गेरू को मिलाकर आपको पार्थिव शिवलिंग निर्माण कराना चाहिए और उसका पूजन करना चाहिए। संकल्प के साथ ऋण के निवारण के लिए भगवान को चने की दाल अर्पण करना चाहिए। उसके साथ साथ ऋण मोचन मंगल स्तोत्र से रुद्राभिषेक करना चाहिए, उसका पाठ करना चाहिए। इससे आपको भूमिगत धन का लाभ भी होता है, फसल अच्छी होगी और उसके साथ साथ जो है आपके शत्रु भी आप पर प्रभावी नहीं होंगे। और ऋण मोचन पाठ करने से इच्छित वस्तु की भी आपको प्राप्ति हो जाती है। यदि आप इस प्रकार से भगवान का पूजन करने में समर्थ नहीं है तो ब्राह्मण को बुलाकर आप पूजन कराएं। संकल्प में ऋण निवारण के लिए आप संकल्प करवाएं। तो इस प्रकार के भगवान की शिव की पूजन से आपको काफ़ी लाभ होगा, ऋण से आपको मुक्ति मिलेगी, आपका अभ्युदय होगा और आपका कल्याण भी होगा। तो इस प्रकार आपको भगवान शिव का पूजन करना चाहिए। यदि इस वीडियो में किसी भी प्रकार को आपकी शंका है या आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। और मेरे साथ जुड़े रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। ऐसे ही अन्य वीडियो को प्राप्त करने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे साथ हमेशा के लिए जुड़े रह सकते हैं। बेल आइकन को दबाइए जिससे मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको प्राप्त होता रहे। जय श्री महाकाल।